Welcome students, BA part first third year, paper second CIP. इस पेपर में हम श्री अरविंद पर विशेष रूप से चर्चा कर रहे हैं। कल जो हमने चर्चा की थी वो विषय था अरविंद की अज्ञान की अवधारणा। इसी के ही कंटिन्यूएशन में आज हम Gnostic बीइंग अरविंद की ज्ञान पुरुष की या दिव्य पुरुष की के विषय पर हम चर्चा करेंगे। दिव्य पुरुष या ज्ञान पुरुष, अरविंद अरविंद ये मानते हैं कि जो विकास का क्रम है उस विकास के क्रम में दिव्य पुरुष का अभ्युदय होगा। विकास क्रम में जो अति मानसिकी परिवर्तन है उसके परिणाम स्वरूप दिव्य पुरुष की उत्पत्ति संभव है। अभी तक विकास के क्रम में हम पुरुष या मानव मानव तक ही पहुँच पाए हैं। अरविंद कहते हैं कि जो पुरुष है वो विकसित होकर दिव्य पुरुष हो जाएगा। जिस तरह से मानस जो है अतिमानस के स्तर पर विकसित होता है, उसी तरह से मानव जो है वो भी दिव्य पुरुष के स्तर तक विकसित होगा। कहने का तात्पर्य यह है कि ज्ञान पुरुष या दिव्य पुरुष वह पुरुष है जो मानस से अतिमानस के स्तर को प्राप्त कर चुका है और जो सच्चिदानंद चेतन स्वरूप है और अद्वैत भाव से युक्त है। अरविंद कहते हैं कि जब मानव अज्ञान से के क्षेत्र से ऊपर उठता है, अर्थात मानस से अतिमानस की अवस्था की ओर बढ़ता है, तब उसमें आध्यात्मिक अनुभूतियों की परिणति होती है और वो अज्ञान के क्षेत्र में नहीं जीता बल्कि ज्ञान पुरुष बन जाता है, Gnostic बीइंग बन जाता है। इस तरह के परिवर्तित मानव को ही ज्ञान पुरुष कहने का आधार ही यही है कि आत्मा जो है इस स्थिति में अज्ञान के क्षेत्र से ऊपर उठ जाती है और ज्ञान जो पूर्ण एकत्व की चेतना है का ही जीवन जीती है। हमारी आत्मा जो है जब अज्ञान के क्षेत्र से ऊपर उठती है और जब वो ज्ञान के क्षेत्र में पहुँचती है, यानी पूर्ण एकता की चेतना तक पहुँचती है, तो वो ही जीवन जीती है। अतिमानस का स्वरूप ही ऐसा है कि वो परम सत्य के पूर्ण अद्वैत रूप की स्पष्ट चेतना है। चेतना ही अखंडित अद्वैत की चेतना है, इसलिए इसे इस चेतन में सभी भेद जो है अपने आप ही समाप्त हो जाते हैं। इसी आधार पर कह सकते हैं कि ज्ञान पुरुष सदैव ही इसी एकत्व की चेतना के अनुरूप कार्य करेगा। उसे केवल अपने संबंध में इस प्रकार के एकत्व की चेतना नहीं रहेगी, बल्कि वो दूसरे मानसिक स्तर पर जीने वाले मनुष्यों को भी अपने एकत्व की चेतना में समेट लेता है। ऐसा ज्ञान पुरुष का स्वरूप है। ज्ञान पुरुष जो है एक पूर्ण व्यक्ति है और वह पूर्णता अंतर्बाह्य सभी पक्षों के पूर्ण एकत्व की समझ के साथ उजागर होती है। ज्ञान पुरुष के सारे काम जो है वो पूर्णतः संगठित होते हैं और यह समन्वित संगठन केवल व्यक्तिक आत्मा तथा पूर्ण आत्मा का संगठन नहीं है, बल्कि संकल्प, क्रिया आदि सभी का पूर्णता के साथ पूर्ण समन्वय है। इसका अर्थ मात्र यही हो जाता है कि ज्ञान पुरुष जो है ईश्वरीय रूप पा लेता है। ज्ञान पुरुष के सारे काम जो है वो आनंद रूप होते हैं। उसके कार्यों में आत्मा की आह्लाद की अभिव्यक्ति होती है। ज्ञान पुरुष जो है वो पूर्णतया रूपांतरित आत्मा है, जिसकी दृष्टि ही ज्ञान अथवा पूर्ण एकत्व की चेतना कहलाती है। Aurvind के ज्ञान पुरुष की जो अवधारणा है वो जीवन मुक्त की अवधारणा से बहुत अधिक समृद्ध अवधारणा है। साधारणतः जीवन मुक्ति से बोध होता है वह आत्मा जो शरीर में रहते हुए शरीर एवं दुख के बंधन से मुक्त हो जाए। ज्ञान पुरुष को जीवन मुक्त कहने का आधार भी यही है कि जीवन मुक्त के समान ज्ञान पुरुष का काम जो है वो समाप्त नहीं हुआ है। अभी उसे उच्चतर प्रकाश को अपनी अति मानसिक चेतना के आधार पर विकास की प्रक्रिया में अवतरित कराने के लिए एक योगदान देना है। ज्ञान पुरुष भी अतिमानस की सर्जनात्मक शक्ति का अंग बन जाता है और ज्ञान पुरुष बनने में तथा ब्रह्मांड में दिव्य जीवन के अवतरण में अपना योगदान देता है। तो इस दृष्टि से ज्ञान पुरुष जो है किसी दूसरे जीवन में प्रवेश नहीं करता, बल्कि इसी जीवन को पूरी तरह आध्यात्मिक और ईश्वरमय बना देता है।
कहने का तात्पर्य यह है कि जब मानव दिव्य जीवन में पहुँच जाता है या पहुँच जाएगा तो वैसी स्थिति में उसका शरीर और मन भी परिवर्तित हो जाता है, उसके सोचने और कार्य करने की प्रक्रिया में भी परिवर्तन होता है। तो दिव्य मानव जो है संपूर्णता की दृष्टि से युक्त होगा। इसका अर्थ ये होगा कि दिव्य मानव जो है यानी Gnostic बीइंग यानी ज्ञान पुरुष जो है वो पूरी तरह से आध्यात्म को प्राप्त कर लेता है। उसका जो क्रियाकलाप है वो अज्ञान से निर्देशित न होकर के ज्ञान पर आधारित होता है। जब अतिमानस यानी सुपर माइंड अवरोहित होता है तो एक प्रकार का परिवर्तन पूरे अस्तित्व में आ जाता है और ये परिवर्तन जो है भौतिक, जैविक और मानसिक स्तर पर होता है और विकास अतिमानस के उत्पन्न होने तक सीमित नहीं रहता है। परिवर्तन का परिणाम ये होता है कि मानव जो है ज्ञान पुरुष में परिवर्तित हो जाएगा और वह अज्ञान का परित्याग कर देता है तथा साथ ही ज्ञान के प्रकाश से वो आलोकित भी होता है। ज्ञान पुरुष अपनी कामनाओं को, इच्छाओं को और अज्ञानताओं की सीमा में बाँध के नहीं रख, बंधा नहीं होता वो। वो अतिमानस की परिवर्तन पूर्ण अस्तित्व में परिवर्तन लाता है। यानी सुप्रामेंटल परिवर्तन जो है, उसका जो सुप्रामेंटल परिवर्तन है, वो परिवर्तन जो है पूर्ण, पूरे अस्तित्व में ही एक तरह से परिवर्तन ला देता है। अब ज्ञान पुरुष का अपने शरीर के साथ कैसा संबंध रहेगा, तो इस स्थिति में हम कह सकते हैं कि ज्ञान पुरुष की जो आध्यात्मिक दृष्टि होती है और वो ज्ञानी पुरुष होता है, तो दिव्य पुरुष का या ज्ञान पुरुष का कोई अपना व्यक्तित्व है या वह व्यक्तित्व रहित होता है, ये एक प्रश्न है। तो Aurvind कहते हैं कि ज्ञान पुरुष जो है वो व्यक्तित्वपूर्ण होता है, लेकिन अंतर केवल इतना ही है कि एक साधारण मनुष्य जो है वो अहम को अपना व्यक्तित्व मानता है, जबकि एक ज्ञान पुरुष जो है वो चेतना युक्त होता है। उसमें अति मानसिकी चेतना यानी सुप्रामेंटल या आध्यात्मिक चेतना उसमें व्याप्त होती है। तो इस तरह से निष्कर्ष रूप में ज्ञान पुरुष का अर्थ ही यह है कि व्यक्ति तो वही है, किंतु अब उसकी दृष्टि, सोचने विचारने, कार्य करने के ढंग आदि परिवर्तित हो गए हैं, क्योंकि अब उसके देखने विचारने का जो आधार है वो अज्ञान नहीं है बल्कि ज्ञान है। ज्ञान पुरुष की जो अंतरात्मा है, जिसके आध्यात्मिक स्वरूप से सारे आवरण हट गए हैं, अब वो धरातली पुरुष नहीं है जिसे व्यक्ति के रूप में किसी मुखेटे की आवश्यकता है। ठीक है, तो इस तरह से श्री Aurvind ने ज्ञान पुरुष की प्रकृति का वर्णन किया है। Thank you.